नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके ही अपने यूट्यूब चैनल पर। आज IPL का सत्रहवां मैच खेला जाएगा जो कि गुजरात और पंजाब के बीच में गुजरात के नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में शाम को साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा। तो इस मैच की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है, कौन से प्लेयर आज के मैच में हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक होंगे और आज के मैच में आपको किस तरह से कौन से प्लेयर पर बड़ा रिस्क लेना जिससे कि आप अपनी यूनिक टीम बनाकर करोड़ों का प्राइज विन कर सको। और मैं आपके लिए आज फिर से यहाँ पर पांच टीम लेकर आया हूँ। अब इनमें आपको क्या-क्या चेंज करना वो भी हम आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इन पांच टीम में आपको यूनिक टीम भी देखने को मिलेगी और कौन से प्लेयर पर आपको रिस्क लेना, बड़ा रिस्क लेना जिससे आप यहां पर रैंक वन ला सको, वो भी हम डेमो टीम में समझेंगे। तो सबसे पहले तो बात करते हैं यहाँ पर विकेट कीपर सेक्शन की। तो यहाँ पर तीन विकेट कीपर हैं, जॉनी बेयरस्टो जो कि अभी फॉर्म में आ चुके हैं और इसी वजह से इसका जो सिलेक्शन परसेंटेज है थोड़ा सा बढ़ गया। और उसके बाद रिद्धिमान शाह है जो कि गुजरात की तरफ से ओपन करेंगे और यहाँ पर जितेश शर्मा है, मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करने आते हैं, लो मिडिल ऑर्डर में। तो यहाँ से हम दो प्लेयर को अपनी टीम में सेलेक्ट करेंगे, Jonny Bairstow, Wriddhiman Saha. Batting side की बात करें तो शुभमन गिल लगातार बड़ी इनिंग की उम्मीद कर रहे हैं लेकिन खेल नहीं पाता। लेकिन अगर आप इसको अपनी टीम में लेते हो या तो आप इसको फिर कैप्टन बनाइए या फिर ये फ्लॉप जाएगा। अगर ये चलता है तो फिर बड़ी इनिंग खेलेगा। और शिखर धवन ने पिछले मैच में बहुत ही जबरदस्त इनिंग खेली थी। साई सुदर्शन है, इंपैक्ट प्लेयर के रूप में खेलेंगे और सबको पता है कि ये इंपैक्ट प्लेयर के रूप में जरूर खेलने आते हैं, इसी वजह से इसका सिलेक्शन परसेंटेज ज़्यादा है, तो इसको भी हम सिलेक्ट करेंगे। और उसके बाद डेविड मिलर, इसको आपको अपनी टीम में कैसे सिलेक्ट करना वो भी हम आगे देखेंगे। और उसके बाद यहाँ पर विजय शंकर है, प्रभु सिमरन है, तो यहाँ से मैं कौन से प्लेयर को अपनी टीम में सिलेक्ट करूंगा, शुभमन गिल हो गया, शिखर धवन हो गया, साई सुदर्शन हो गया। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो सैम कुरान आज के मैच में खेलेंगे, लिविंग स्टोन खेलेंगे, ओमर जई, इसका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ही ज़्यादा है और इस प्लेयर पर अगर आप रिस्क लेते हो तो आपकी यूनिक टीम बनेगी। रिस्क कैसे लेना जो कि मैं आपको डेमो टीम में दिखा दूंगा। और उसके बाद यहाँ से राहुल तेवतिया काफ़ी नीचे बैटिंग करने आते हैं, लेने का कोई फायदा नहीं है। Sam Curran, Livingstone, Omarzai, तीन प्लेयर को मैं अपनी टीम में सेलेक्ट करूंगा। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो राशिद खान है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इसको अपनी सभी टीम में सेलेक्ट करें। मोहित शर्मा डेथ में बॉलिंग करता है तो सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर गुजरात की फील्डिंग आती है तो इस प्लेयर को vice captain भी बना सकते हो। अब यहाँ से अक्षदीप सिंह है, रबाडा है, हर्षल पटेल है और यहाँ से उमेश यादव, राहुल चहर, नूर अहमद, एच बरार। तो हमें सिर्फ एक ही प्लेयर को सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों अगर पंजाब बैटिंग करती है तो एच बरार के साथ जा सकते हो, अदरवाइज आप यहाँ पर अक्षदीप सिंह, रबाडा या फिर हर्षल पटेल के साथ जा सकते हो। अभी के लिए मैं अक्षदीप सिंह को अपनी टीम में सिलेक्ट करूंगा।
तो ये एक हमारी टीम है और दोस्तों ये एक सेफ टीम है। इस टीम से grand league जीतने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही कम है। अब इस टीम में आपको सबसे पहले तो फिक्स प्लेयर की बात करें तो यहाँ पर शुभमन गिल फिक्स प्लेयर हैं, शिखर धवन, सैम कुरन और यहाँ से राशिद खान, मोहित शर्मा, पांच प्लेयर हो गए। और अब आपको बाकी के प्लेयर को कैसे फिक्स रखना है, यहाँ पर साई सुदर्शन को भी आप फिक्स प्लेयर बना सकते हो। और अगर यहाँ पर गुजरात की पहले फील्डिंग आती है तो लिविंग स्टोन को फिक्स प्लेयर बनाइए। और इसके अलावा अगर यहाँ पर पंजाब की बैटिंग आती है तो आप इस प्लेयर की जगह एच ब्रार के साथ जा सकते हो। तो ये कुछ चेंज आप कर सकते हो। और अब हम अपनी यूनिक टीम को देखते हैं। और दोस्तों आज के मैच में आपको ज़्यादा फिक्स प्लेयर नहीं मिलेंगे। अब इनमें कैप्टन और vice captain की बात करें तो यहाँ पर शुभमन गिल, शिखर धवन, ये दो बड़े प्लेयर हैं कैप्टन के लिए। और फिर vice captain के लिए सैम कुरान और यहाँ से मोहित शर्मा, इसको vice captain बना सकते हो अगर यहाँ पर गुजरात फील्डिंग आती है उस कंडीशन में। और बड़ा रिस्क कौन से दो बड़े प्लेयर पर लेना आपको, ओमर जई पर आप रिस्क ले सकते हो। एक रिस्क तो आपको ये लेना है और दूसरा आप चाहो तो लिविंग स्टोन पर भी रिस्क ले सकते हो, जो कि मैं आपको आगे पांच टीम में समझाऊंगा। और दोस्तों ये हमारा Telegram chennel है। टॉस के बाद फाइनल टीम हम आपको यहीं पर प्रोवाइड करते हैं, small league plus grand league दोनों की। तो इसका लिंक नीचे video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस लिंक पर जाइए और हमारे Telegram chennel पर पहुंच जाइए। अगर उस लिंक से ओपन है तो आप सर्च करके हमारे रियल चैनल से जुड़ सकते हो। सर्च करोगे तो काफी सारे फेक चैनल आपको दिखाई देंगे, लेकिन आपको इस लिंक को ध्यान से मैच करना है। Realkod11, न कोई डॉट है न कोई स्पेस है। और इसके अलावा करंट सब्सक्राइबर भी आपको नोट करना है, लगभग तीस हजार हमारे सब्सक्राइबर होने वाले हैं। तो ये दो चीजें आपको जरूर से नोटिस करनी है। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर My11circle भी खेलना है, जहां पर पहला प्राइस दो करोड़ तीन करोड़ आपको दिखाई देगा। इसके अलावा यहाँ पर फ्री के गिवे भी चलते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप फ्री में गाड़ी भी विन कर सकते हो। तो इसका लिंक भी मैंने नीचे video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उस लिंक से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हो तो आपको पंद्रह सौ रुपये का कैश बोनस मिलेगा। तो इस एप्लीकेशन पर आपको जरूर से खेलना है। इसके अलावा मैंने Telegram chennel पर भी मेंशन किया है My11circle को, वहां से भी आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। तो ये मैंने आपके लिए पांच टीम बनाई है। जल्दी जल्दी हम पांचों टीम को ओपन करके देखते हैं। और ज़्यादातर टीम में यहाँ पर मैंने शुभमन गिल को कैप्टन बनाया है। अब इन पांच टीम में आपको रिस्की टीम भी मिलेगी और जो बड़ा प्लेयर मैंने ड्रॉप किया वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले तो ये हमारी पहली टीम है। अब दोस्तों ये एक सेफ टीम है, इस टीम से grand league जीत नहीं सकते। इसमें आपको कुछ ना कुछ चेंज जरूर करना पड़ेगा, जैसे कि आप यहाँ पर ओमर जई को ड्रॉप कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ से लिविंग स्टोन, जॉनी बेयरस्टो, इनको ड्रॉप करके आप बॉलर को ट्राई कर सकते हो, जिससे कि आपकी यूनिक टीम बने। तो ये हमारी पहली सेफ टीम है। अब आपको यूनिक टीम देखने को मिलेंगी। अब इसमें मैंने यहाँ पर तीन विकेट कीपर को रखा है। जैसे कि पहली टीम में लिविंग स्टोन था तो मैं यहाँ पर लिविंग स्टोन को ड्रॉप करके यहाँ पर जितेश शर्मा को अपनी टीम में ट्राई किया है, क्योंकि अगर वो फ्लॉप जाता तो फिर ये एक अच्छी इनिंग खेलेगा। अगर लिविंग स्टोन को ड्रॉप करते हो तो उस कंडीशन में आप सैम कुरान को भी vice captain बना सकते हो, जो कि अच्छी खासी डेथ में बैटिंग करेगा। और यहाँ पर मेरे पास सिर्फ दो ही बॉलर हैं तो इस वजह से इसको vice captain बना सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर अक्षदीप सिंह, इसकी जगह आप अलग अलग बॉलर को ट्राई कर सकते हो। हर्षल पटेल भी आपके लिए बेस्ट होगा, एच बरार भी होगा, रबाडा भी होगा, तो इसको आपको चेंज करते रहना है। और अब हम अपनी तीसरी टीम को ओपन करके देखते हैं। तो ये हमारी तीसरी टीम है। अब इसमें यहाँ पर मैंने रिद्धिमान शाह को ड्रॉप किया है और यहाँ पर फिर मैंने डेविड मिलर को अपनी टीम में ट्राई किया है। अब दोस्तों इसमें आप चाहो तो vice captain सैम कुरान को बना सकते हो। एक सेंस तो आप यहाँ पर इसको vice captain बनाए और दूसरा फिर आप इस प्लेयर को रोटेट करते जाइए, एच बरार, रबाडा, हर्षल पटेल, तो ऐसे आपको सेलेक्ट करना है। अगर दोस्तों यहाँ पर आप रिद्धिमान शाह और शुभमन गिल दोनों को अपनी टीम में ट्राई करते हो तो यहाँ पर हर्षल पटेल आपके लिए बेस्ट होगा, क्योंकि ये शुरुआत में बॉलिंग करता है, लेकिन हर्षल पटेल मिडिल में बॉलिंग करने आता है तो उसको विकेट मिलने के ज़्यादा चांस बनते हैं। और अब हम अपनी चौथी टीम को देखते हैं। तो ये हमारी चौथी टीम है और यूनिक टीम है। इस टीम में मैंने साई सुदर्शन पर बड़ा रिस्क लिया और इस टीम के अकॉर्डिंग आपको vice captain चाहो तो यहाँ पर सैम कुरान को बना सकते हो, क्योंकि ये बैटिंग भी करेगा और ऊपर से मैंने जॉनी बेयरस्टो को ड्रॉप किया, जितेश शर्मा को ड्रॉप किया, तो इस वजह से ये आपके लिए vice captain के लिए बेस्ट होगा। अब इसको vice captain करके आप कैप्टन रोटेट कीजिए, शुभमन गिल, यहाँ पर शिखर धवन, या फिर आप इसको vice captain बनाकर फिर कैप्टन इस तरह से रोटेट कर सकते हो। और इसमें मैंने ज़्यादा से ज़्यादा बॉलर को कवर किया है। और अब हम अपनी फाइनल टीम को ओपन करके देखते हैं। ये हमारी फाइनल टीम है और इसमें मैंने गुजरात के फेवर में अपनी टीम को बनाया और यहाँ पर मेरे पास सारे के सारे टॉप ऑर्डर के चार बैट्समैन हैं। अब यहाँ पर अगर चार बैट्समैन है तो यहाँ पर मैंने एच बरार को ट्राई किया, जो कि मिडिल में बॉलिंग करने आता है, प्लस बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेता है। अब vice captain की बात करें तो यहाँ पर मोहित शर्मा को मैंने vice captain बनाया, क्योंकि मेरे पास सिर्फ दो ही बॉलर है और ये डेथ में अच्छी खासी विकेट निकालता है। तो अगर यहाँ पर दोनों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं तो फिर ये मिडिल में बॉलिंग करने आएगा, विकेट निकालेगा, और मिडिल में राशिद खान भी है तो ये भी विकेट निकालेगा। अब ये टीम अगर चेज करती है यहाँ पर गुजरात तो उस कंडीशन में बेस्ट है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो शुभमन गिल को मैंने कैप्टन बनाया जो कि मैच को फिनिश करेगा, फिर ये थोड़े थोड़े रन बनाएंगे और फिर यहाँ पर डेविड मिलर पूरे मैच को फिनिशर, अच्छा फिनिशर है तो पूरे मैच को फिनिश करेगा, तो उस वजह से ये टीम मैंने ट्राई किया और ये फिर डेथ में विकेट निकालेगा। तो गुजरात की फील्डिंग आती है तो उस कंडीशन में ये टीम आपके लिए बेस्ट होगी। अब इसमें आप बस थोड़ा सा चेंज करना है, जैसे कि यहाँ पर बेरिस्टो को ड्रॉप करके जितेश शर्मा के साथ जा सकते हो, इसको vice captain बना सकते हो, बस यही आपको चेंज करना है। तो ये था हमारा आज का video. Video अच्छा लगे तो video को लाइक करना और चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.